सिर्फ पत्तों से प्रोपोगेट हो जाता है ये महंगा पौधा। इसका नाम है zee zee plant. Indoor plants में टॉप पर आता है इसका नाम। ये बहुत लंबे समय तक घर के अंदर रह सकता है और खूबसूरती बिखेरता है। मैं इसे कटिंग के थ्रू भी उगाती हूँ, जिसका वीडियो कभी शेयर करूँगी, लेकिन आज पत्तियों के थ्रू मैं इसको प्रोपोगेट कर रही हूँ। सो सोचा आपसे भी शेयर करूँ। मैं पत्तियों से पहले कई बार पौधे उगा चुकी हूँ और एक से अनेक पौधे हो चुके हैं। आज मैं आप सिर्फ आपके लिए एक बार फिर से ये वीडियो बना रही हूँ। तो नमस्कार मित्रों, मैं ममता वाजपेयी भोपाल से मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। तो लीजिए, सबसे पहले मैंने सिर्फ कोकोपीट भर लिया है ये डिस्पोजेबल बॉक्स में और नीचे छेद कर दिया है ताकि ड्रेनेज अच्छा रहे, और कोकोपीट को अच्छे से गीला कर लिया है। ऐसे बॉक्स हमारे घर में आसानी से मिल जाते हैं और मैंने कटिंग की थी उस गमले में से जो शुरू में गमला दिखाया था, और चूँकि ये डाल बिल्कुल बेजान लगी लगी हो गई थी तो इसे काट के फेंकना था, तो हमने कलम भी लगाई और पत्ते भी लगाए। कलम का रिकॉर्ड नहीं किया, डंडी का रिकॉर्ड नहीं किया, पत्तों का पूरा रिकॉर्ड किया मैंने। तो पत्तियों को बड़ा संभाल के काटा है ताकि डंठल से टच करके बिल्कुल ये लंबा सा डंठल आना चाहिए पत्तियों के साथ, क्योंकि डंठल में से ही नीचे एक बल्ब बनेगा और उसमें रूट्स डेवलप होंगी और एक नया पौधा तैयार हो जाएगा। लेकिन इस सारी प्रोसेस में तीन से चार महीने लग सकते हैं और इस पौधे को तैयार होने में थोड़ा समय लगता है। बहुत स्लो ग्रोइंग प्लांट है, तो अगर एक अच्छा पौधा तैयार चाहिए तो एक साल पूरा लग जाता है। शुरू के समय में पत्ती में पत्ती में पत्ती को प्रोपोगेट करने के लिए सिर्फ कोकोपीट में हम लगाते हैं, बाद में दूसरा पॉटिंग मिक्स लगता है। तो मैंने ये अप्रैल में लगाए थे और अब है जुलाई, मई जून जुलाई, तीन महीना हो गया। अप्रैल भी हाँ शायद साढ़े तीन महीने या चार भी हो सकते, साढ़े तीन महीने हो गए। और देखिए एक में तो छोटा सा बेबी प्लांट भी निकल आया है, बाकी में सब में निश्चित है कि बल्ब बन गए होंगे। मैं आपको अभी ये सारी पत्तियां बाहर निकाल कर बताती हूँ किस में बल्ब बने हैं किस में नहीं बने। आप खुद अपने आँख से देख, अपनी आँखों से देख लीजिए। एक में तो छोटे से दो पत्ती का पौधा निकल आया, बाकी अंकुरण दिख रहा है देखो।
सो ये बहुत आसानी से कोकोपीट में हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट मिला है, एक भी पत्ता पीला नहीं हुआ। जब आप पत्ते काट रहे हैं तो पत्ते मैच्योर टहनी से होना चाहिए, बहुत नरम पत्ते शायद ना भी लगें। मैंने जितने पत्ते लगाए थे सब में देखिए बल्ब बन गया है, ये सफ़ेद सफ़ेद, और इस बल्ब के चारों तरफ बारीक जड़ें भी हैं। ये पत्ता बाद में ख़त्म हो जाएगा और इस पत्ते के बगल से ये देखिए एक अंकुर सफ़ेद दिख रहा है ना, इसी अंकुर में से एक नई टहनी पैदा होगी। और देखिए ये सारे पत्ते तैयार है ना। और अब मैं इसे जब रिपॉट करूँगी तो पॉटिंग मिक्स ऐसा बनाऊँगी कि जिसमें आपका 50% Garden soil रहेगी और बाकी के मैं 20% के आसपास रेत और थोड़ी सी गोबर की खाद, बस अंदाज से मिला लेती हूँ। कहने का मतलब ये कि ड्रेन, भुरभुरी वेल ड्रेन मिट्टी हो। इसमें मेरी में रेत का प्रतिशत बहुत है। मेरे पास अडेनियम की मिट्टी बनी हुई रखी थी, मैंने वही यूज़ कर ली है। बहुत काली चिकटी मिट्टी में नहीं लगाएं कोई भी बल्ब वाला पौधा, क्योंकि नीचे जड़ें फैलने के लिए भुरभुरी मिट्टी, मुलायम मिट्टी, वेल ड्रेन मिट्टी ज़रूरी है। कुछ नहीं, सिंपल तरीके से पत्तियां रख दी हैं और मिट्टी से चारों तरफ से दबा दिया है। जो रूट बॉल हमने अभी ओपन कर लिया था उसे वापस दबा दिया है। और ये चार में से चार डंडियाँ निकलेंगी, चार पत्तों में से, और चार डंडियों वाला एक अच्छा सा zee zee plant का छोटा सा प्लांट तैयार हो जाएगा। इस सारी प्रोसेस में साल भर लगेगी, लेकिन ये आपको मुफ्त में मिलेगा। सिर्फ पत्तियों से आप जितने चाहें उतने लगाएं। और अभी देखिए मैंने कुछ दो पैकेट में लगा दिए, एक गमले में लगा दी, सब में चार चार लगाए हैं। तो है ना बहुत आसान। ये पौधा डेढ़ सौ से कम में तो मिलता ही नहीं, थोड़ा बड़ा लें तो ढाई सौ तीन सौ में मिलता है। सो इतने महंगे पौधे को बहुत आसानी से फ्री में उगाइए आप। और कैसा लगा वीडियो कमेंट करके बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो अच्छा लग गया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब तो मुझे कर ही लीजिए, और आप भी उगाइए zee zee plant. तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।